अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to our channel. तो आज हमारे पास एक electricblanket है जो कि चल नहीं रही है। इसका जो फुट वाला पार्ट है वो नहीं चल रहा है, टॉप चल रहा है इसका पूरा प्रॉपरली। और जबकि इसको हाई और लो स्पीड में रखते हैं टॉप बॉटम के, टॉप वाला साइड चलता है और जो बॉटम वाला है वो बिल्कुल नहीं चलता। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये वीडियो मैं सिर्फ नॉलेज पर्पज़ के लिए बना रहा हूँ। हमारी डीलिंग कोई नहीं रहती है ना electricblanket से, ना ही हम रिपेयर करते हैं और ना ही हम सेल करते हैं। बस ये एक नॉलेज पर्पज़ के लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं ताकि मैं भी कभी आप आपके काम आ जाए। तो वीडियो देखने के साथ साथ हमारी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो पहले मैं आपको बता दूं, ये जो ब्लैंकेट है बावन नाम की कंपनी से है। ब्लैंकेट ये बहुत अच्छी थी, तकरीबन दो तीन साल बिल्कुल प्रॉपरली चली। इसी साल जबकि आपको पता है कि हमारे यहाँ kashmir में जो लाइट की फ्लक्चुएशंस रहती हैं वो बहुत रहती हैं, और विंटर में जो हमारे यहाँ लाइट रहती हैं नब्बे, अस्सी, सौ, एक सौ बीस तक ही रहती हैं टोटल। तो इसीलिए इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम सप्लाई से ही हुई होगी, तो वो हम चेक करते हैं कि क्या प्रॉब्लम हुई होगी। पहले मैं इसका थोड़ा आपको कंट्रोल बता दूं। ये इस टाइम ऑफ मोड में है। फिर इसके बाद ये हाई मोड पे आता है जिसमें हमारा टॉप बॉटम दोनों चलता है और हीटिंग बहुत ठीक ठाक होती है। इसके बाद हमारा लो ऑप्शन है। लो ऑप्शन में क्या रहता है कि टॉप बॉटम इसमें भी दोनों चलते हैं, बट जो हीटिंग है थोड़ा कम रहती है इसमें। इसके बाद हमारा फुट ऑप्शन रहता है। फुट ऑप्शन में क्या रहता है कि कमल का जो बॉटम वाला साइड है बस खाली वही चलता है और टॉप जो अपर वाला साइड है वो नहीं चलता है, वो ऑफ रहता है। इसके बाद हमारा टॉप साइड आता है जिसमें हमारा सिर्फ टॉप वाला साइड चलता है और बॉटम वाला साइड जो है वो ऑफ रहता है। तो अभी इस वाली ब्लैंकेट में क्या प्रॉब्लम है, हाई स्पीड पे तो ये कम ब्लैंकेट चल रही है, लेकिन सिर्फ अपर पार्ट इसका चल रहा है और जो बॉटम पार्ट है वो नहीं चल रहा है। लो स्पीड पे भी सेम यही प्रॉब्लम है, अपर चल रहा है बॉटम नहीं चल रहा। फुट पे ये बिल्कुल ज़ीरो बिल्कुल भी नहीं चलता, ना टॉप ना बॉटम। और टॉप जब लगाते हैं तो टॉप वाला साइड इसका चलता है। तो देखते हैं कि ब्लैंकेट में क्या प्रॉब्लम है, बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में। इस ब्लैंकेट में जो इनपुट है वो यहाँ से हमारा इसमें इनपुट जाता है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो इसका कंट्रोल रहता है, कंट्रोल का जो इनपुट है ये वाला जहाँ से प्लग लगा है, यहाँ तक दो वायरें आती हैं और यहाँ से आगे जो हमारी वायरें निकलती हैं वो तीन वायरें निकलती हैं, जो कि तीन वायरें यहाँ से अंदर जाती हैं। तो यहाँ से हमने इसको कट दे दिया है और जैसे कि हमें ऊपर से ही थोड़ा सा इस पर लग रहा है कि यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, कुछ जलने का निशान है यहाँ पे, देख सकते हैं।
तो यहाँ पे हमने कर दिया है और ये इसका पीसीबी तो ये इस ब्लैंकेट का पीसीबी है, जो कि इसके अंदर ही रहता है। ये आप देख सकते हैं जलने का निशान। ये इसका पीसीबी रहेगा। और इसमें एक जो वायर है मिसिंग है, यहाँ पे इसको चार वायरें होनी चाहिए थी, क्योंकि इसमें दो एलिमेंट लगे होते हैं, एक टॉप के लिए और एक बॉटम के लिए। ये आप देख सकते हैं यहाँ से अंदर से एक इसका जो एलिमेंट है चला हुआ है। तो पहले हम सर्च करेंगे कि वो कहाँ तक जला है और उसकी जो सप्लाई है चल भी रही है कि नहीं, पूरा एलिमेंट जला है या यहीं पे थोड़ा सा जला है, ये हम चेक करते हैं। तो ये हमने इसका जो चौथा वाला कनेक्शन है ढूंढ लिया है, जो कि शायद लाइट कम या ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पे चल गया है। अभी हम इस पीसीबी पे जो ये टैप लगी है ये हटाएंगे। ये हमने इस पे सारा जो टैप वगैरह थी हटा दी है। तो जैसे कि मैंने आपको बोला था, इस लीड में यहाँ से निकलती हैं तीन वायरें। और इसके जो दो एलिमेंट हैं, दो एलिमेंट के लिए एक एक सेट ये है और दूसरा सेट ये है। और इसका जो ये सेट है बॉटम वाला है, ये टॉप वाला है। और बॉटम वाला सेट जो है इसकी जो वायर है यहाँ पे जली हुई है। तो अभी हम इसको रिकनेक्ट करते हैं फिर से। तो ब्लैंकेट का ये जो फोर्थ वाला कनेक्शन डिस्कनेक्ट था, ये हमने कनेक्ट कर दिया है पीसीबी के साथ। और इसके जो बाकी रिमेनिंग तीन कनेक्शंस थे ये भी हमने इसके साथ प्रॉपरली बंद कर दिए हैं, थोड़ा टाइट करके। तो कनेक्शंस का आपको मैं बता दूं, जो यहाँ से तीन कनेक्शंस आते हैं इसमें से जो ये एक वाला कनेक्शन रहेगा ये कॉमन वाला रहेगा जिसकी सप्लाई दोनों एलिमेंट्स में जाएगी, और ये सेपरेटली दो एलिमेंट्स में एक एक कनेक्शन जाएगा जिसका कंट्रोल हमारा पूरा इस पे रहेगा। तो मल्टीमीटर का जो ये है हम 200 वोल्टेज पे रखेंगे। और फुट पे क्या है कि हमारा एक ही एलिमेंट चलना चाहिए, तो वो हम चेक करेंगे कि क्या फुट वाला एलिमेंट हमारा चलेगा। ये हमारा कॉमन पे सप्लाई रहेगी और ये हमारा एक वाले एलिमेंट पे रीडिंग ज़ीरो, दूसरे वाले एलिमेंट पे हमारा रीडिंग दिखा रहा है 98, 97, 98। मीन्स कि हमारा फुट वाला जो है वर्क कर रहा है और ये वाला जो है ये हमारा टॉप वाला रहेगा। अभी के लिए इसमें ज़ीरो रीडिंग है और फुट वाले में रीडिंग हमारी प्रॉपर आ रही है। तो अभी हम इसमें फुट के टॉप रख देंगे जिसके, जिससे कि हमारा टॉप वाला एलिमेंट चलेगा। ये कॉमन हो गया, तो ये हमारी टॉप वाली रीडिंग 99 और इस टाइम हमारी जो बॉटम वाली रीडिंग है वो ज़ीरो आएगी क्योंकि बॉटम वाला टेम्परेचर चल नहीं रहा है। तो इसका मतलब है कि हमारी ये जो ब्लैंकेट है प्रॉपरली ठीक हो गई है। अभी हम इसको ऊपर से थोड़ा इंसुलेशन करेंगे टैप की। इसमें हम ये टैप लगाएंगे ऊपर से ताकि ये कनेक्शंस को थोड़ा सा होल्ड करे, क्योंकि ब्लैंकेट्स बार बार हमें उठानी पड़ती है फिर से डालनी पड़ती है, तो थोड़ा सा इससे होल्ड रहती है। प्लस इसको फिर हम वापस सील करेंगे ब्लैंकेट को वापस। तो गाइज़ हमारी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और होप आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ समझ आ गया होगा। मे बी आपकी लोकेलिटी में, आपके घर में ये ऐसी कोई ब्लैंकेट ख़राब हो तो आप इजीली उसको ठीक कर सकते हो। Thank you so much.